सत्ता, संघ और संगठन से बेहतर को बीजेपी ने चुनावी मैदान में उतारा है। लोकल फीडबैक भी आलोक शर्मा के फेवर में था। हाल ही में विधानसभा चुनाव में उत्तर विधानसभा से हार का सामना करने के बावजूद आलोक शर्मा लगातार राजनीति में सक्रिय थे। राजधानी की समस्याओं को लेकर वो जूझते रहे और उनसे बात की बंसल न्यूज संवाददाता ने।
आलोक शर्मा जी हैं मेरे साथ, जो bhopal loksabha सीट से प्रत्याशी हैं। आप देखेंगे तो यहाँ तक का सफर गहरे भावनात्मक झंझावातों का सफर है। मैं आलोक जी को जानता हूं और मुझे मालूम है कि कितनी बार है जब जख्म को, दिल के जख्मों को सी कर ये फिर मुस्कुराते हुए निकले हैं अपना यही भाजपा का दुपट्टा डालकर, जो इनकी ताकत है, इनकी शक्ति। आज आलोक जी, आज भावनाएं भी बार-बार तटबंध आंखों के बीच आकर तोड़ रही होंगी, वो सारी चीजें याद हो रही, कहाँ फंसा देते हैं आलोक भाई आपको, क्यों मना नहीं करते आप, क्यों नहीं लड़ते पार्टी के सामने जाकर? आ, आज कैसा लग रहा है? पहले तो मैं आपके मन की भावनाओं को जानना चाहूँ।
देखिए, हम जिस आइडियोलॉजी के लिए काम करते हैं यहाँ पे, तो बस पहले दिन से यही सीखा है कि संगठन गढ़े चलो, सुपंथ पर बढ़े चलो, भला हो जिसमें देश का वो काम सब किए चलो। इस मूल मंत्र को लेकर हम समाज में पिछले कई वर्षों से काम कर रहे हैं। चूँकि राजनीतिक क्षेत्र में आए हैं तो खुद के बारे में, स्वयं के बारे में विचार नहीं करना, उसका विचार संगठन करेगा, पार्टी हाईकमान करेगा। हम एक साधारण से कार्यकर्ता के रूप में काम करते करते आज मुझे पता भी नहीं था कि मैं आज भोपाल में लोकसभा का प्रत्याशी हो जाऊंगा भारतीय जनता पार्टी का।
क्या जहन में है इस वक्त, क्योंकि आ, लोग भी जोश से भरे हैं कि आलोक शर्मा अब आ रहे हैं भोपाल और भोपाल के आसपास का जो ये लोकसभा क्षेत्र की सीट्स हैं, सब तरफ एक विकास का एक अलग अंदाज देखने को मिल सकता है। उसकी ब्लूप्रिंट भी तैयार कर रहे हैं, क्योंकि महापौर के नाते आपको आदत तो है ब्लूप्रिंट तैयार करने की खूब।
देखिए, भोपाल की जनता के सपनों का भोपाल कैसा हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सपनों का भोपाल कैसा हो, इसके लिए आने वाले दिनों के अंदर हम भोपाल के एक विकास का रोड मैप तैयार करेंगे। आने वाले दिनों में हम भोपाल के एक विकास का मैनिफेस्टो भी हम जारी करेंगे, जिसमें हम जनता से सीधा संवाद करेंगे, उनसे हम सुझाव भी लेंगे और सब लोग मिलकर इस मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने स्मार्ट सिटी तो बनाया, हेरिटेज सिटी तो बनाया, डिजिटल सिटी तो बनाया, ग्लोबल सिटी तो बनाया, एक राजधानी के अंदर और किस प्रकार से विकास होना चाहिए, हम जनता के सहयोग से और आ, हमारे जनप्रतिनिधियों के सहयोग से, हमारे चाहे उसमें विधायक हों, उसमें महापौर हों, पार्षद हों, सबकी राय लेने के बाद एक विकास का रोड मैप तैयार करके भोपाल को एक विकास की दौड़ में आगे ले जाएंगे।
बहुत शुभकामनाएं आपको आलोक जी कि आप अपने विजन को लेकर आगे बढ़ें। रानी कमलापति स्टेशन जो सेंट्रल इंडिया का फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है, आ, उसके पीछे आलोक जी का एक योगदान ये आप कह सकते हैं कि कमलापति जी जो रानी कमलापति हैं, गोंड रानी, उनको, उनके नाम को उभार कर, नाम तो उनका हमेशा से रहा है, लेकिन उसको उभार कर सरफेस पे लाने का काम इन्होंने काफ़ी ताकत से किया। राजा भोज की जो मूर्ति आप जब इटली या वेनिस में होने का आपको लगता है, जब आप लैकव्यू से गुजरते हैं, तो राजा भोज की वो शानदार मूर्ति भी आलोक शर्मा जी का एक कंट्रीब्यूशन है। और जो केबल स्टे ब्रिज आप देखते हैं, चाहे वो छोटा तालाब हो या आप देखते हैं कि जब हम बड़े तालाब से लैकव्यू की तरफ जाते हैं, तो इनके पास विजन है, सपने हैं। और बहुत महत्वपूर्ण बात वो कहते हैं कि भोपाल और इसके आसपास bhopal loksabha सीट का डेवलपमेंट वो करेंगे, लोगों से उनकी राय जानकर, और बाकायदा उसके लिए वो लोगों तक पहुंचेंगे, उनकी राय लेंगे और उसके बाद अपना एक मैनिफेस्टो भी डेवलपमेंट का वो लेकर आएंगे। कैमरामैन दिलीप के साथ शरद द्विवेदी, भोपाल।